Question number nine, हमें इंटीग्रेट करना है x under root two minus x को, ठीक है। तो एक काम करते हैं, देखो क्वेश्चन नंबर सेवन आपने किया है ना, सेम वैसे ही करने वाले हैं, सेम वही, बिल्कुल कुछ भी अलग नहीं है। वहाँ पे, वहाँ पे एन था पावर में, यहाँ पे पावर में क्या है वन बाय टू है, टू माइनस एक्स की पावर वन बाय टू है, सेम वही काम करेंगे। पी फोर अप्लाई कर लो, जहाँ पे भी एक्स होगा वहाँ पे क्या करेंगे हम, ए माइनस एक्स, ए हमारा टू है तो टू माइनस एक्स पुट करेंगे जहाँ पे भी एक्स होगा, तो कर लो। तो ज़ीरो से टू, यहाँ पे एक्स है तो हम क्या करेंगे टू माइनस एक्स पुट कर देंगे इस जगह पे, अंडर रूट में जहाँ पे भी एक्स है वहाँ पे two minus x d x. Solve कर लो इसको थोड़ा सा, तो ज़ीरो से टू, टू माइनस एक्स और अंदर क्या बचा हमारे पास, टू से टू कैंसिल और माइनस इंटू में माइनस एक्स, एक्स आएगा, तो एक्स के ऊपर अंडर रूट मतलब एक्स के ऊपर one by two d x, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ पे, टू से टू कैंसिल हो गया और माइनस इंटू माइनस एक्स मतलब पॉजिटिव का एक्स आ गया, उसके ऊपर अंडर रूट था, अंडर रूट जगह पे मैंने वन बाय टू लिख दिया, पावर में एक ही बात होती है ना, तो इक्वल टू में इसे मल्टीप्लाई कर लो, तो ज़ीरो से टू, टू इंटू में एक्स की power one by two, two constant है बाहर निकाल लो चाहो तो, यहाँ पे क्या बचेगा एक्स की power one by two d x, separate भी कर लिया, फिर माइनस है तो माइनस इंटीग्रेशन ज़ीरो से टू एक्स इंटू में एक्स की power one by two, x की power one by two plus one, power add हो जाएगा, वन बाई टू प्लस वन कितना होता है थ्री बाई टू, तो एक्स की पावर थ्री बाई टू आ गया यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत, बस मल्टीप्लाई किया है। अब इसे इंटीग्रेट कर लो, इंटीग्रेट करना सबको आता है, यस और नो। पावर में प्लस वन करना पड़ता है, तो यहाँ पे पावर क्या है वन बाय टू, तो one by two plus one करो, डिवाइड में टोटल पावर लिख दो, one by two plus one कितना होगा थ्री बाई टू होगा, थ्री बाई टू लिख दिया, फिर माइनस है तो माइनस, यहाँ पे क्या है ज़ीरो से टू है, ज़ीरो से टू लिख दो, और यहाँ पे क्या है एक्स की पावर थ्री बाई टू, तो एक्स की power three by two plus one divide में थ्री बाई टू प्लस वन कितना होगा, थ्री बाई टू प्लस वन मतलब थ्री बाई टू, एलसीएम लोगे टू आएगा, तो थ्री प्लस टू फाइव, तो नीचे आ गया फाइव बाई टू, ठीक है, ज़ीरो से टू। अब हमें क्या करना होता है, जहाँ पे एक्स होगा वहाँ पे अपर लिमिट पुट करेंगे, तो पुट कर दो, तो यहाँ पे क्या आएगा टू की power one by two plus one मतलब थ्री बाई टू अपॉन में क्या है थ्री अपॉन में टू माइनस, जहाँ पे भी एक्स हो वहाँ पे ज़ीरो पुट करो तो ज़ीरो आ जाएगा, फिर माइनस है तो माइनस, जहाँ पे भी एक्स हो वहाँ पे टू पुट करो तो क्या वैल्यू मिलेगी हमें, टू की power three by two plus one five by two होता है, तो फाइव बाई टू डिवाइड में क्या है फाइव बाई टू, जहाँ पे भी एक्स हो वहाँ पे ज़ीरो पुट करो लोअर लिमिट तो ज़ीरो आ जाएगा हमारा ज़ीरो, ठीक है। सॉल्व कर लो इसको, तो ये जो डिवाइड में टू है ऊपर आ जाएगा, मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो फोर अपॉन में थ्री इंटू में टू की power three by two minus divide में है टू ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो फोर टू बाय फाइव की पावर इंटू में टू की पावर फाइव बाय टू ये वाला, ठीक है।
इसे थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो, हमारा आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो वो कैसे करेंगे, यहाँ पे क्या है टू की पावर थ्री बाई टू है ना, मतलब बस ये बता रहा हूँ, ऐसे तो आसान सी बात है ये। इसको मैं लिखने वाला हूँ टू की पावर थ्री की पावर वन बाई टू, एक ही बात है, पावर मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा। टू की पावर थ्री का मतलब क्या है, two into two into two, और उसकी पावर वन बाई टू का मतलब क्या है, अंडर रूट के अंदर ही है। जब दो बार मल्टीप्लाई में होता है अंडर रूट के अंदर तो वो बाहर आ जाता है एक बार, है ना। तो ये किसके इक्वल होगा हमारा टू, ये बाहर आ गया, और फिर क्या है बचा अंदर अंडर रूट टू बचा। ये सबको पता है ना, छोटी सी बात है ये तो, क्लास फोर्थ फिफ्थ सिक्स की होगी ये। अंडर रूट के अंदर जब दो नंबर मल्टीप्लाई में होते हैं तो एक बार वो बाहर आ जाता है। ये आ गया हमारे पास, इसकी वैल्यू क्या आ गई टू अंडर रूट टू। इसकी बात करें टू की पावर फाइव बाई टू, तो टू की पावर फाइव बाई टू है ना, तो टू की पावर फाइव की पावर वन बाई टू। अब अंदर कितने बार टू मल्टीप्लाई होगा, एक दो तीन चार पाँच, एक बार ये बाहर आएगा, एक बार ये बाहर आएगा, तो टू यहाँ से बाहर आ गया, टू यहाँ से बाहर आ गया, टू टू से फोर, बचा अंदर क्या टू, तो फोर अंडर रूट टू अंदर बच गया। तो ये लिख दूँ यहाँ पे, इसकी वैल्यू क्या आई फोर बाय थ्री इंटू में two under root two minus two by five into में इसकी वैल्यू क्या आई हमारे पास four under root two into में four under root two. Solve कर लो तो टू फोर चार एट होता है, एट अंडर एट अपॉन में three under root two minus four two चार एट अपॉन में फाइव। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया बताओ, एट अपॉन में three, under root two common है तो निकाल लो बाहर, यहाँ से अंडर रूट टू कॉमन निकाल लो, तो क्या बचा मेरे पास, यहाँ पे बचा एट अपॉन में थ्री माइनस एट अपॉन में यहाँ पे बचा फाइव। एलसीएम ले लोगे आप सब, एलसीएम लो तो क्या आएगा मेरे पास under root two, eight five जा फोर्टी और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर होता है ना, ट्वेंटी फोर डिवाइड में क्या आएगा एलसीएम फिफ्टीन आएगा। तो ये आ गया मेरे पास forty minus twenty four sixteen होता है ना, तो सिक्सटीन इंटू में अंडर रूट टू ये वाला, और डिवाइड में क्या है फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन, ये हमारा आंसर आ गया। ओके।